Friends, welcome to my channel. आज हम आपको एमवे का Vitamin C Cherry Plus के बारे में बताएंगे। यह दूसरे ब्रांड से अलग है क्योंकि एमवे क्वालिटी एवं रिसर्च पर बहुत ध्यान देता है। आपको पैसे की पूरी वैल्यू मिलती है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Vitamin C को एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है। हमारे शरीर में एस्कॉर्बिक एसिड का होना कोशिकाओं एवं पाचन की क्रियाओं के लिए बेहद आवश्यक होता है। Vitamin C आपकी खूबसूरती को बनाए रखने के साथ आपकी सेहत का भी पूरा ध्यान रखता है। आइए जानते हैं कि कैसे Vitamin C आपकी खूबसूरती को चार चांद लगाने के अलावा आपकी सेहत को दुरुस्त रखने में मदद करता है। खूबसूरती ही नहीं, सेहत का खजाना भी है। आज हम आपको 10 ऐसे कारण बताएंगे कि Vitamin C हमारे लिए कितना ज़रूरी है। उनमें से सबसे पहले हम चेहरे के बारे में बात करेंगे। चेहरे की दमक के लिए झुर्रियों को कम करता है ये। Vitamin C त्वचा में कोलेजन बनाने में मदद करता है। इसकी वजह से आपकी त्वचा में लचीलापन बना रहता है। यदि व्यक्ति के शरीर में Vitamin C की कमी हो जाए तो उसकी त्वचा समय से पहले लटकने लगती है और चेहरे पर बुढ़ापा जल्द ही दिखने लगता है। Vitamin C एजिंग की प्रक्रिया को प्राकृतिक रूप से कम करने में आपकी मदद करता है। चलिए अब हम बालों की बात कर लेते हैं। बालों की खूबसूरती एवं बालों को शुष्क होने से बचाने के लिए Vitamin C एक बेहतर विकल्प है। शरीर में Vitamin C की कमी होने से बालों में रूखापन आ जाता है। सिर की त्वचा पर सूखी पपड़ी जमने की वजह से बालों की जड़ें कमज़ोर हो जाती हैं और बाल गिरने लगते हैं। लेकिन Vitamin C की मदद से सिर में रक्त संचार बढ़ता है और बाल लंबे और खूबसूरत बनते हैं। अब हम बात करेंगे सनबर्न की। सनबर्न होने से बचाता है हमको ये। Vitamin C सूरज की तेज़ धूप आपके चेहरे को झुलसा सकती है, इससे हमारा बचाव करती है। लेकिन डाइट में Vitamin C का उचित सेवन और करके आप त्वचा के कैंसर जैसे खतरे को टाल सकते हो। अब हम नेक्स्ट जो कदम उठाएंगे वो हमारे सेहत के लिए है। Vitamin C हमारे सेहत के लिए वरदान है। Vitamin C एक बेहतर एंटीऑक्सीडेंट है जो कैंसर और अन्य बीमारियां पैदा करने वाली फ्री रेडिकल से बचाव करती है। इतना ही नहीं, ये शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाकर कैंसर जैसी बीमारी से लड़ने में भी काफ़ी मदद करता है। Vitamin C कोशिकाओं और डीएनए में होने वाले उस परिवर्तन में भी बचाव करता है जो शरीर में कैंसर पैदा कर सकता है। अब हम नेक्स्ट जो बात करेंगे वो है हार्ट से रिलेटेड।
हृदय रोग, Vitamin C में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तत्व दिल की सेहत बनाए रखने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। Vitamin C हृदय संबंधी कई समस्याओं से लड़ने में कारगर है। ये धमनियों को क्षतिग्रस्त होने से बचाने के साथ रक्त कोशिकाओं में कोलेस्ट्रॉल जमने में रोकता है। इसकी वजह से हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक का खतरा कम हो जाता है। अब हम नेक्स्ट जो भी स्टेप उठा रहे हैं वो है अस्थमा। अस्थमा हमारे शरीर में अस्थमा के लिए जिम्मेदार हिस्टामाइन के उत्पादन को कम करने में Vitamin C का बहुत बड़ा सहयोग है। इसकी वजह से अस्थमा या सांसों से संबंधित परेशानियों की संभावना कम हो जाती है। Vitamin C के एंटीऑक्सीडेंट तत्व आपके फेफड़ों की सफाई करने में अहम भूमिका निभाते हैं। अब हम जख्मों के बारे में बात करेंगे। Vitamin C एक बेहतरीन हीलर है। Vitamin C की मदद से त्वचा के घाव जल्दी भर जाते हैं। शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होने की स्थिति में भी ये संक्रमण हो फैलने और बीमारियों से बचाव करता है। अगली जो हम बात करेंगे वो है एलर्जी से रिलेटेड। Vitamin C में मौजूद एंटीहिस्टामाइन तत्व एलर्जी से बचाव कर उसके लक्षणों से निजात दिलाते हैं। सर्दी लगने पर आप Vitamin C का प्रयोग करके अपने शरीर को स्वस्थ बनाए रख सकते हैं। Vitamin C का बहुत बड़ा रोल हमारे तनाव को रोकने में भी है। Vitamin C न केवल आपके दिमाग को स्वस्थ रखता है, बल्कि यह स्ट्रेस फाइटिंग एड्रीनेलिन हार्मोन का स्राव कर आपको तनाव से राहत दिलाता है। अब हम जो लास्ट जो बात करेंगे वो है हमारे जोड़ों के दर्द की। जोड़ों के दर्द में कोलेजन कोलेजन और कार्टिलेज के क्षतिग्रस्त होने पर, उम्र के बढ़ने या किसी इन्फेक्शन की वजह से अगर जोड़ों में दर्द हो रहा हो तो Vitamin C कोलेजन नामक प्रोटीन का निर्माण करके दर्द से राहत देता है। अब आपको जानकर खुशी होगी कि Amway vitamin C cherry plus को जल्द ही लॉन्च करने जा रहा है, ताकि आप इन सारे फ़ायदों का लाभ उठा सकें। अगर आपको यह वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे हम जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।